फ्रंट की लुक, इसमें आपको कुछ इस टाइप से इंडिकेटर मिलते हैं यहाँ पे नीचे। यह है Audi Q7 का इंटीरियर। इसके इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर को आप देख सकते हैं और स्टीयरिंग व्हील को भी। इस कार के इंजन की साउंड आप सुन सकते हैं Audi Q7 की। हेलो गाइस, मेरा नाम है Bharat और हमारे सामने खड़ी है Audi की Q7, जो कि आप देख रहे हैं 35 TDI, जो कि 2015 का ये मॉडल है Audi Q7, जो कि आपको मैं दिखा रहा हूँ। आज मैं आपको इस कार का पूरा रिव्यू दूंगा, इसके इंजन स्पेसिफिकेशन और 2015 में Audi अपनी Q7 में क्या क्या फीचर्स देती थी, वो सब इन्फॉर्मेशन मैं आपको इस वीडियो में दूंगा। उससे पहले आप वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब कर दे ऐसी अमेजिंग वीडियो के लिए। ये आप देख सकते हैं Audi की Q7 ये कार है, 2015 का मॉडल। यहाँ पे Q7 लिखा गया है और यहाँ पे इसकी बेजिंग है 35 TDI quattro और डीजल में ये कार है। आज मैं आपको इस कार की पूरी डिटेल दूंगा। सेवन सीटर ये कार है। उस टाइम 70 से 80 लाख की प्राइस में ऑन रोड आती थी 2015 में, अब तो एक करोड़ से अबव आती है Audi की Q7। सामने से बात करें तो इसमें आपको काफ़ी बड़ी विंडशील्ड दी गई है, जो कि आप देख रहे हैं, और बोनेट को आप देख सकते हैं काफ़ी हैवी इसमें बोनेट दिया गया है और इसमें आपको प्रोजेक्टर हेडलैम्प मिल जाते हैं, जो कि आप देख रहे हैं। और यहाँ पे ऊपर ही आपको इसमें DRL मिलती है। और इंडिकेटर की बात करें तो वहाँ आपको यहाँ पे नीचे दिए गए हैं, कुछ इस टाइप से जलते हैं। और यहाँ पे इसमें आपको हेडलाइट वॉशर का फीचर भी मिल जाता है और काफ़ी बड़ी इसमें ग्रिल दी गई है और बीच में Audi का लोगो है, चार चूड़ियाँ बनी हुई है, जो कि आप देख रहे हैं Audi की Q7। और इसके इंजन की डिटेल भी अभी मैं आपको दूंगा। उससे पहले आप साइड से लुक दे सकते हैं। इस कार की विड्थ की बात करें, मतलब चौड़ाई, तो उन्नीस सौ तेईस एम एम की इस कार की विड्थ है, लगभग आप 2000 एम एम मान सकते हैं विड्थ, जो कि आप देख रहे हैं। और व्हील बेस की बात करें तो इसमें 3002 एम एम का व्हील बेस दिया गया है, मतलब यहाँ से लगाकर पीछे के टायर के बीच तक 3002 एम एम का सेवन सीटर ये कार है, जिससे कि इसमें काफ़ी अच्छी स्पेस बन जाती है। और टायर की बात करें तो आप देख सकते हैं इसमें काफ़ी बड़े टायर लगे हुए हैं, जो कि आप देख रहे हैं। इनके प्रोफाइल की बात करें तो इसमें आपको 18 इंच के टायर दिए गए हैं, दो सौ पचपन बाई पचपन अठारह इंच के। ऑल फोर डिस्क ब्रेक मिलती है और ऑल फोर मतलब फोर व्हील ड्राइव ये कार है। फोर बाई फोर आप नहीं कह सकते, लेकिन फोर व्हील ड्राइव मतलब चारों पहिए इसके काम करते हैं एनी टाइम। और इंजन की बात करें तो अभी मैं आपको इंजन भी दिखाऊंगा, लेकिन अभी मैं आपको इंजन की स्पेसिफिकेशन बता देता हूँ। इसमें आपको मिलता है तीन हज़ार सीसी का, मतलब तीन लीटर का सिक्स सिलेंडर का, हाँ जी सिक्स सिलेंडर का डीजल इंजन, जो कि इसको देता है दो सौ इकतालीस बी एच पी की पावर और पाँच सौ पचास एन एम का टॉर्क और फोर व्हील ड्राइव ये कार है। और माइलेज की बात करें तो इसमें आपको बारह की माइलेज आसानी से मिल जाती है Audi की Q7 में। एट स्पीड के ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन के साथ में ये कार आती है। अभी मैं आपको रियर से भी लुक दिखा देता हूँ और इसका इंटीरियर मैं आपको दिखाऊंगा।
रियर में आपको डिफॉगर दिया गया है, वाइपर, वॉशर, सारे फीचर्स आपको मिल जाते हैं। Audi का लोगो मिलता है, Q7 यहाँ पे लिखा गया है और 35 TDI की ब्रांडिंग है। और secondhand अगर आप लेने जाएंगे अभी 2023 में तो 20 से 25 लाख की प्राइस में आसानी से आपको मिल जाएगी Audi की Q7। ये 25 लाख में Ayat Car Bazar पे खड़ी है। इसकी डिटेल मैंने आपको दी थी एक वीडियो में। अभी मैं आपको इसका इंटीरियर भी दिखा देता हूँ। उससे पहले इसमें आप यहाँ से डीजल भरेंगे, ये आप देख सकते हैं। और इंटीरियर की बात करें तो वो भी इसमें आपको काफ़ी अच्छा दिया गया है। यहाँ से आप इसके इंटीरियर को देख सकते हैं। Audi की Q7 जो कि आप देख रहे हैं, काफ़ी अच्छी इसमें सीटें लगी हुई है लेदर की। अभी तो इसमें सीट कवर चढ़े हुए हैं, आप देख सकते हैं छोटी छोटी डिटेल को। यहाँ पे भी आपको स्पेस मिलती है। यहाँ पे पावर विंडोज़ के बटन मिलते हैं, नीचे आपको कप होल्डर और सारे फीचर्स आपको मिल जाते हैं। रियर के एसी के इवेंट दिए गए हैं और ऊपर आपको पूरी पैनोरामिक सनरूफ मिल जाती है जो कि आप देख रहे हैं। अभी मैं आपको सामने के डैशबोर्ड को भी दिखाऊंगा Audi Q7 के। कुछ इस टाइप से आपको अंदर का इंटीरियर मिलता है Audi की Q7 में। और नीचे के पेडल को आप देख सकते हैं, ऑटोमेटिक में ये कार है, 8 स्पीड के ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन के साथ में ये कार आती है जो कि आप देख रहे हैं। अभी मैं आपको इसकी सीटें भी दिखा देता हूँ। ऑटोमेटिकली इसकी सीटें एडजस्ट होती है कुछ इस टाइप से, आप देख सकते हैं। मैं इसकी सीट को एडजस्ट कर रहा हूँ। अंदर का इंटीरियर और इसके फीचर अभी मैं आपको दिखा देता हूँ। अभी मैं इसके ड्राइवर सीट पे आ गया हूँ और यहाँ पे आपको सनरूफ मिलती है और डैशबोर्ड को आप देख सकते हैं, काफ़ी अच्छा आपको डैशबोर्ड मिलता है। यहाँ पे आपको वुडन फिनिशिंग मिलती है और ये इसका बीच का आर्मरेस्ट, अभी मैंने सीट को काफ़ी पीछे किया है और कुछ इस टाइप से आपको इसमें चाबी मिलती है जो कि आप देख रहे हैं Audi की, जिसमें चाबी नॉर्मल कारों में तो यहाँ पे लगती है, लेकिन इसमें यहाँ पे नहीं लग के चाबी को यहाँ पे लगाया जाता है कुछ इस टाइप से। और इस टाइप से इसका इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर ऑन होता है, आप देख सकते हैं इसका मीटर ऑन हो गया है Audi Q7 का, जो कि आप देख रहे हैं। और इसमें छोटा सा आपको स्टीरियो मिलता है। 2015 की ये कार है और ये इसका 8 स्पीड का ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन जो कि आप देख रहे हैं। और यहाँ पे आपको थोड़े कंट्रोल दिए गए हैं। यह है Audi Q7 का इंटीरियर। इसके इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर को आप देख सकते हैं और स्टीयरिंग व्हील को भी काफ़ी अच्छी इसमें आपको स्टीयरिंग व्हील दी गई है। डैशबोर्ड को आप देख सकते हैं, इसमें आपको वुडन फिनिशिंग मिलती है और ऑटोमेटिक आपको IRVM मिलता है। और आप देख सकते हैं ये सन वाइजर, इस पर भी आपको लाइट मिलती है। ये एक लग्जरी कार है। उस टाइम 70 से 80 लाख की प्राइस में यह कार आपको मिलती थी। आप देख सकते हैं इसमें छोटी छोटी जगहों पर काफ़ी अच्छे टच दिए गए हैं और सनरूफ को आप वन टच में ओपन कर सकते हैं कुछ इस टाइप से।
कुछ इस टाइप से सनरूफ ओपन होती है। यहाँ पे अलग अलग कंट्रोल दिए गए हैं, आप देख सकते हैं। वन टच में इसकी सनरूफ पीछे जा रही है, मतलब इसका ये शेड। और पीछे भी आपको सनरूफ मिलती है थर्ड रो में, लेकिन वो ओपन नहीं होती है। आप देख सकते हैं थर्ड रो का यहाँ से एडजस्ट हो रहा है। मैं यहाँ से एडजस्ट कर रहा हूँ इसके थर्ड रो को, थर्ड रो की सनरूफ को, और सेकेंड रो की यहाँ से एडजस्ट होती है। कुछ इस टाइप से ये शेड वापस आ रहा है जो कि आप देख रहे हैं। और इसमें आपको छोटा सा यहाँ पे स्टीरियो मिलता है। एसी के इवेंट को आप देख सकते हैं। और ये इसका ट्रांसमिशन ऑटोमेटिक का, और बीच में आपको आर्मरेस्ट मिलता है जो कि आप देख रहे हैं। यहाँ पे एक कप होल्डर दिया गया है कुछ इस टाइप से। और सीट को आप देख सकते हैं, ऑटोमेटिक आपको सीट मिलती है। यहाँ पे इंटीरियर को आप देख सकते हैं, सभी विंडोज़ आपको आप देख सकते हैं वन टच के साथ में मिलती है। कुछ इस टाइप से वन टच की सारी विंडोज़ दी गई है जो कि मैं आपको दिखा रहा हूँ। और ये इसके आउटसाइड मिरर। इस कार के इंजन की साउंड आप सुन सकते हैं Audi Q7 की। I hope आपको इंजन की साउंड आ रही होगी। अभी मैंने इसके इंजन को ऑफ कर दिया है और इसके और भी फीचर मैं आपको दिखा देता हूँ बाहर चलकर। Audi Q7 के रियर की लुक भी मैं आपको दिखा देता हूँ। वैसे तो मैंने आपको दिखाई थी Audi की Q7 Ayat Car Bazar पर यह कार खड़ी हुई है। मैंने आपको इसकी पूरी डिटेल दे दी, आप चाहे तो इनसे कांटेक्ट कर सकते हैं Audi Q7 के लिए। और भी इनके पास काफ़ी कारें खड़ी रहती है। ये लग्जरी कार खड़ी हुई थी तो मैंने आपको इस वीडियो में दिखा दिया। वीडियो को लाइक कर दे, चैनल को सब्सक्राइब कर दे ऐसी अमेजिंग वीडियो के लिए। Thanks for watching this video.